This video is made for only entertainment purpose, so please don't take it personal. Preeta Naglok की नागरानी होती है। उसके पास नागमणि होती है जिसकी रक्षा उसे करनी पड़ती थी और अपने प्रजा को दुश्मनों से बचाना पड़ता था। उसके सबसे बड़े दुश्मन करण जो चील था और ऋषभ जो एक नेवला था, तीनों हर वक्त एक दूसरे से लड़ते रहते और प्रीता का साथ हमेशा उसकी फ्रेंड Shrishti देती थी और वो भी एक नागिन थी। दुनिया वालों को पता ना चले इसलिए वो लोग रूप बदलकर आम लोगों के साथ रहते थे। एक दिन प्रीता को Shrishti कहती है, जल्द ही शिवरात्रि आने वाली है और हमें भगवान शिव की पूजा करनी होगी और नागमणि को पूरी रात के लिए शिव जी के पास रखना होगा। ये शिवरात्रि बहुत ही अहम है। तब प्रीता कहती है, वो सब तो ठीक है, पर अगर ये बात करण और ऋषभ को पता चल गई कि नागमणि पूरी रात शिव मंदिर में रहेगी तो वो लोग उसे चुराने और हमारी पूजा भंग करने जरूर आएंगे। तब Shrishti कहती है, हाँ हमें सावधान रहना होगा और करण और ऋषभ को रोकने के साथ शिव जी की पूजा भी अच्छे से करनी होगी। और तो और मैंने सुना है नागमणि को मंदिर में रख कल तुम्हें पूरी रात पूजा करनी है पहाड़ पर। तब प्रीता कहती है, हाँ नागरानी को ये करना होता है। तब Shrishti कहती है, नागरानी बनना कितना मुश्किल है ना। तब प्रीता कहती है, हाँ नागरानी सिर्फ वही बन सकता है जिसके पास नागमणि हो। तब Shrishti कहती है, क्या सच में? और मन ही मन नागरानी बनने की सोच लेती है। इधर करण और ऋषभ को भी नागमणि के बारे में पता चल जाता है और वो उसे चुराने का प्लान बनाते हैं। जल्दी शिवरात्रि का दिन आ जाता है और प्रीता नागमणि को मंदिर में शिव जी के पास रखकर अपने सिपाहियों को उसकी रक्षा करने के लिए कहती है और पहाड़ों पर जाकर पूजा करने लगती है। और अगले दिन जब वो आती है तो देखती है कि नागमणि गायब है और वहां पर Shrishti, करण और ऋषभ आपस में लड़ रहे हैं। तभी उसे उन तीनों पर शक होता है और वो चोर का पता लगाने लगती है। तो दोस्तों, क्या आप इस पिक्चर को देखकर नागमणि चुराने वाले का पता लगा सकते हैं? ये बताने के लिए आपके पास दस सेकंड का वक्त है और आपका समय शुरू होता है अब। तो दोस्तों, प्रीता अच्छी तरह समझ जाती है कि नागमणि ऋषभ ने चुराई है क्योंकि उसके कपड़ों में से नागमणि की रोशनी बाहर आ रही थी। जैसा कि आप देख सकते हैं, ऋषभ के कपड़ों में से नागमणि की रोशनी बाहर आ रही है। दोस्तों, आपको हमारी स्टोरी कैसी लगी और किस किस ने दस सेकंड में पजल सॉल्व कर ली थी, हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।